एक तरफ जहां कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच में छिड़े सीमा विवाद पर modi सरकार और शिंदे सरकार फूंक फूंक करके कदम रख रही है कि इस मामले को बहुत ही सहजता से सुलझाए जाने की आवश्यकता है ताकि इसमें जानमाल का कोई भी नुकसान ना हो, क्योंकि ये मामला बहुत ही ज्यादा संवेदनशील है। लेकिन विपक्ष यानी कि Uddhav Thackeray गुट, Sharad Pawar का खेमा और congress पार्टी इस पर घटिया राजनीति कर दंगे जैसी स्थिति तैयार करने में लगे हुए हैं। इसकी आज एक बानगी देखने के लिए मिल चुकी है। इसी बाबत पुलिस ने राष्ट्रवादी congress पार्टी और congress के कुछ नेताओं को गिरफ्तार भी किया है। इस रिपोर्ट में दोस्तों हम समझेंगे कि कैसे ऐसे संवेदनशील मुद्दों पर पवार और ठाकरे का खेमा राजनीति करने में लगा हुआ है और इसका इंपैक्ट कितने बड़े लेवल पर पड़ सकता है। इसके अलावा सदन में कैसे भारतीय जनता पार्टी के नेता और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने Uddhav Thackeray के बहुत ही करीबी नेता पर चुटकी ली, जिसके बाद में सदन का माहौल पूरी तरीके से बदल गया। दोनों ही मुद्दों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़े उससे पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। कर्नाटक महाराष्ट्र सीमा विवाद का मुद्दा लगातार तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। शीतकालीन सत्र के बीच आज कर्नाटक के बेलगावी में बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन की योजना बनाई गई थी। धारा 144 लागू होने के बावजूद महाराष्ट्र एकीकरण समिति और राष्ट्रवादी congress पार्टी के सदस्यों ने अंतर्राज्यीय सीमा मुद्दे को लेकर के कर्नाटक महाराष्ट्र सीमा के पास में कोगनोली टोल प्लाजा के पास में विरोध प्रदर्शन किया। यहां पर सैकड़ों की भीड़ विरोध करने के लिए पहुंची थी। पुलिस का कहना है कि महाराष्ट्र कर्नाटक सीमा मुद्दे को लेकर के अधिकारियां, जो अधिकारी हैं तमाम पुलिस के, वो अलर्ट पर हैं। इसके साथ ही shiv sena, congress और ncp के 300 से ज्यादा सदस्यों को सीमा पर रोक दिया गया और कर्नाटक की तरफ से वापस भेज दिया गया। इतना ही नहीं दोस्तों, congress और shiv sena के कई नेताओं को हिरासत में भी लिया गया है पुलिस के द्वारा। इसमें congress के हसन मुशरीफ और shiv sena के कोल्हापुर जिला अध्यक्ष विजय देवाने शामिल हैं। वहीं पिछले 5 दशकों से इस मुद्दे को उठा रहे मध्यवर्ती महाराष्ट्र एकीकरण समिति यानी कि एमएमईएस के कार्यकर्ताओं ने भी शीतकालीन सत्र से पहले विरोध प्रदर्शन की योजना बनाई थी। महाराष्ट्र congress के अध्यक्ष नाना पटोले ने प्रधानमंत्री narendra modi पर भारत को विभाजित करने का आरोप लगाते हुए केंद्र पर विवाद का आरोप लगाया है। modi सरकार भारत को विभाजित कर रही है, लेकिन congress के ये नाना पटोले भूल गए हैं कि वहां पर जब इतना ज्यादा संवेदनशील ये मुद्दा है तो इस तरीके की हरकत करने की क्या जरूरत है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के कारण सीमा का मुद्दा उठ रहा है। पीएम modi महाराष्ट्र को विभाजित करना चाहते हैं। उन्होंने सवाल किया कि दोनों मुख्यमंत्रियों और गृह मंत्री amit shah के बीच बैठक के बावजूद नेताओं को वहां जाने की अनुमति क्यों नहीं है? इससे पता चलता है कि केंद्र सरकार इसके पीछे है। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने पिछले हफ्ते दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ में इस मुद्दे को लेकर के दिल्ली में एक बैठक की थी। इसके बाद में उन्होंने कहा था कि दोनों ही राज्यों के मुख्यमंत्री सीमा विवाद को दबाने के लिए सहमत नहीं हुए जब तक कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में फैसला नहीं करता है। वहीं दोस्तों, आज महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री जो हैं eknath shinde, उन्होंने कहा कि यह मुद्दा महाराष्ट्र के गौरव का है और राज्य के इस मुद्दे पर कड़ा रुख अपनाया है। महाराष्ट्र विधानसभा के शीत सत्र के पिछले दिन यानी कि सोमवार को मजेदार वाक्य देखने के लिए मिला। इस दौरान uddhav thackeray के करीबी विधायक सुनील प्रभु ने सरकार से सवाल दागा कि जब महाराष्ट्र में राज्य मंत्री है ही नहीं तो फिर उनके बंगलों पर पुताई और साज सज्जा का काम क्यों चल रहा है। इस पर महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता devendra fadnavis ने तंज कसते हुए नया ही मसाला दरअसल नया ही मसला छेड़ दिया है। उन्होंने कहा, उन्होंने चुटकी लेते हुए दरअसल पूछा कि क्या आप मंत्री बनने की इच्छा रखते हैं, क्या आप ऐसा कोई अवसर चाहते हैं? फडणवीस की इस टिप्पणी से विधानसभा का माहौल पूरी तरीके से बदल गया और ठहाके लगने लगे। सुनील प्रभु ने कहा था कि राज्य में मंत्रियों की संख्या कम है, इसके बाद भी खाली पड़े बंगलों को सजाया गया है और वहां पर पेंट आदि का काम भी लगातार चल रहा है। जब उनकी जरूरत ही नहीं है तो फिर यह रकम क्यों खर्च की गई है? इस पर devendra fadnavis ने तंज कसते हुए कहा कि लोक निर्माण विभाग को कैसे पता चलेगा कि सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार कब होने वाला है? यह अधिकार मुख्यमंत्री का है, हम सत्र चलने पर भी मंत्रिमंडल का विस्तार कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि इस तरीके की रंगाई हर सत्र में की जाती है और इसमें लाखों करोड़ों खर्च नहीं होते हैं, जो कि अगर अगाड़ी घटक इसका मुद्दा बनाना चाहते हैं कि इसमें लाखों करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं तो उनकी जानकारी के लिए बता दें कि इसमें लाखों करोड़ों खर्च नहीं होते, ये उप मुख्यमंत्री ने सफाई के तौर पर कहा। विधानसभा सत्र के दौरान विपक्षी विधायकों ने eknath shinde सरकार पर महापुरुषों की आलोचना करने और कर्नाटक से सीमा विवाद का मुद्दा उठाया। सत्ता पक्ष की ओर से मुख्यमंत्री eknath shinde और उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने विपक्षी दलों के आरोपों का करारा जवाब दिया। ठाकरे गुट के विधायक सुनील प्रभु ने मंत्रियों के बंगलों के रंग को लेकर के सरकार को घेरने का प्रयास किया, लेकिन इस बीच devendra fadnavis ने मंत्री पद का ऑफर देकर के पूरी की पूरी चर्चा का ही रुख मोड़ दिया। गौरतलब है कि सत्र से पहले विधानसभा की सीढ़ियों पर 50 पेटियां दरअसल खड़ी कर दी गईं और नारे लगाए गए। तो कुल मिलाकर के जो महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच में जो सीमा का विवाद है वो लगातार तूल पकड़ता चला जा रहा है। एक तरफ जहां महाराष्ट्र की जो मौजूदा सरकार है और खुद केंद्र सरकार दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों को बिठा करके इस पर सलाह मशवरा करने की कोशिश कर रहे हैं, एक बीच का रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वहां पर दंगे भड़कने जैसी स्थिति पैदा ना हो जाए। लेकिन जो महाराष्ट्र के दरअसल विपक्षी दल हैं, चाहे फिर वो Uddhav Thackeray गुट की shiv sena हो, चाहे फिर वो राष्ट्रवादी congress पार्टी हो Sharad Pawar की, और congress पार्टी का तो क्या ही कहना, ये लोग जानबूझ करके इस तरीके का माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। धारा 144 इंपोज होने के बावजूद भी वहां पर इस तरीके से विरोध प्रदर्शन किए जा रहे हैं कि जैसे इस मुद्दे को लेकर के इन्हें बहुत ज्यादा कंसर्न है। इन विरोध प्रदर्शन की वजह से वहां पर दंगे भड़कने जैसी स्थिति भी बनती हुई दिख रही है, जिसके बाद में 300 नेताओं को रोका गया और हसन मुशरीफ और इसके अलावा कुछ नेताओं को हिरासत में भी लेना पड़ा पुलिस को। पुलिस पूरी तरीके से अलर्ट है। तो जब सेक्शन 144 वहां पर इंपोज है, वहां पर चार जन खड़े होकर के बातचीत तक नहीं कर सकते, लेकिन Uddhav Thackeray का गुट, Sharad Pawar के नेता और congress पार्टी वहां पर घटिया राजनीति करने के लिए बड़े पैमाने पर धरना प्रदर्शन के लिए पहुंच जाते हैं। धरना प्रदर्शन के लिए ना तो कोई अप्रूवल लेना है पुलिस से, न किसी की परमिशन लेनी है, सिर्फ वहां पर जाके जो है हुड़दंग काटना शुरू कर देना है, वो भी तब जब धारा 144 लागू की गई है। और इसी के एवज में पुलिस ने उन्हें हिरासत में लिया, पुलिस ने एक्शन लिया। लेकिन यहां पर समझने वाली बात यह है कि किस तरीके से Sharad Pawar का गुट, Uddhav Thackeray का गुट और congress पार्टी इस मुद्दे को पोलिटिसाइज करने की कोशिश कर रही है। जिन मुद्दों को एक साथ बैठकर के टेबल पर सुलझाने की जरूरत है, उन मुद्दों पर भी महाराष्ट्र के जो तमाम विपक्षी दल हैं, जो अगाड़ी घटक के नेता हैं, वो इस मुद्दे पर घटिया राजनीति करने करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि वाकई में इस लोकतांत्रिक व्यवस्था को शर्मसार कर देने वाला है। जहां पर विपक्ष से यह एक्सपेक्टेशन की जाती है कि जब इस तरीके की स्थिति जो है आती है तो फिर अगर सरकार के साथ में नहीं खड़े हैं तो कम से कम संवेदनशील मुद्दों पर कम से कम उन्हें उनकी तरफ से संवेदनाएं व्यक्त करने की जरूरत है। लेकिन यहां पर ठीक उलट होता हुआ दिखाई दे रहा है। राजनीति उनकी जो है कम ना हो जाए, भले ही इस विरोध प्रदर्शन में जो लाठी डंडे चलते हैं, चाहे आम जनता की उसमें जान चली जाए या फिर उनकी तरफ से जो है इस तरीके की भड़काऊ हरकतें की जाएं। तो कुल मिलाकर के ये मुद्दा लगातार तूल पकड़ता चला जा रहा है। और आपकी क्या राय है कि क्या वाकई में महाराष्ट्र का जो विपक्ष है वो इस मुद्दे पर घटिया politics करता हुआ दिखाई दे रहा है? जो भी आपकी राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े मुद्दे के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर रहे हैं ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।